नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से wifi study bank exam channel पर। मैं Ankit Gupta करता हूं आप सभी का स्वागत। जितने भी विद्यार्थी यहां पर जुड़ चुके हैं उन सभी को गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, आदाब, राधे राधे, सुप्रभात, जय सिया राम। चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। और इसके साथ ही साथ ये भी आपको जानकारी देने कि कौन-कौन सी क्लासेस आज दिन भर आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट बनने वाली हैं, आप सभी के लिए महत्वपूर्ण बनने वाली हैं। पहले नंबर पर तो सभी विद्यार्थी जितने भी लोग यहाँ पर जुड़ चुके हैं जल्दी से क्लास को लाइक करें और जल्दी से क्लास के लिंक को यहाँ पर शेयर करें, क्योंकि आज आप बहुत कुछ नया सीखने वाले हैं, बहुत कुछ आप बेहतर सीखने वाले हैं जो कि आप सभी के एग्जाम के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट यहाँ पर बनेगा। ओके, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज 11 बजे जो आपकी अनअकैडमी पर क्लास होती है वो आपकी बिल्कुल होने वाली है, यानी कि डेली स्टैटिक जीके की जो क्लास होती है अनअकैडमी पर वो आज आपकी कंप्लीट, यानी कि आज वो क्लास आपकी होगी। पिछले दो दिनों से थोड़ा सा हेल्थ इश्यूज की वजह से वो क्लास कंडक्ट नहीं हो रही थी, लेकिन आज ये क्लास आपकी बिल्कुल होगी। तो सभी लोग फिर से बिल्कुल रेडी हो जाइए free daily static GK class को लाइव यहाँ पर ज्वाइन करने के लिए। आप सभी विद्यार्थी जिनके पास भी अनअकैडमी की एप्लीकेशन है और जिनके पास अनअकैडमी की एप्लीकेशन नहीं है वो क्या कर सकते हैं, अनअकैडमी की एप्लीकेशन को डाउनलोड करके एसएससी सेक्शन में जाकर इस क्लास का यहाँ पर दीदार कर सकते हैं। तो बिल्कुल ज्वाइन करना यहाँ पर मत भूलिएगा। Shrija ji good morning, Sonam Soni ji good morning, Varsha Tripathi ji good morning, Ekta Tiwari, Ajit Paswan, Mohini ji good morning, good morning, good morning to all of you. जल्दी से क्लास के लिंक को शेयर कर दीजिएगा हर जगह। तो आज 11 बजे सभी को जुड़ना है अनअकैडमी की, अ, क्लास में, स्टैटिक जीके की क्लास में। दोपहर 1 बजे जीएस की क्लास होगी, किसके लिए? ग्रुप डी के लिए। कहां पर होगी? wifistudy यूट्यूब चैनल पर। और शाम 4 बजे एज यूजुअल आपकी जो क्लास होगी वो wifi study स्टूडियोज पर होगी। मैंने यहाँ पर वीडियो लिख दिया है कहाँ पर होगी, wifi study स्टूडियोज पर क्लास होगी। तो इन सभी क्लासेस में भी ज्वाइन करना मत भूलिएगा। आप सभी से गुजारिश है कि आप सभी अपने मोटिवेशनल कोट्स को फिर से सेंड करना शुरू करिए, motivational quote of the day के लिए। और जिस किसी का भी मोटिवेशन कोट सबसे ज़्यादा पसंद किया जाएगा उसे मैं कल से आपके सेशन में शामिल करूंगा। सबसे पहले हम लोग करने वाले हैं प्रीवियस क्लास का रिवीजन, उसके बाद रहेगी आपकी न्यूज़ बॉक्स। न्यूज़ बॉक्स का मतलब है जहां पर हम लोग इंपॉर्टेंट न्यूज़ को करेंगे डिटेल में डिस्कस और साथ में एडिशनल इंफॉर्मेशन भी आपको प्रोवाइड की जाएगी। Current affairs क्विज जो कि कल की महत्वपूर्ण खबरों पर आधारित रहेगा। और आज का स्टेट ऑफ द डे जो है वो आपका तमिलनाडु बनेगा, तमिलनाडु के बारे में हम लोग करेंगे डिटेल में डिस्कस। इसके अलावा जो राज्य आपके बीच में न्यूज़ में आएंगे उन राज्यों के जो सिंबल्स हैं, इंपॉर्टेंट सिंबल्स आपके बनते हैं, national animal, sorry state animal, state flower, state tree, ये सब भी हम लोग साथ ही साथ डिस्कस करते हुए चलेंगे। इंडियन ज्योग्राफी का क्रैश कोर्स आपका चल रहा है, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। टॉपिक वाइज यहाँ पर क्लासेस चल रही हैं, आप जैसे कि देख रहे हैं कि अलग-अलग टॉपिक्स पर यहाँ पर अलग-अलग क्लासेस आपको यहाँ पर देखने को मिल रही हैं, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं और बहुत ही कम अमाउंट पर आप इस क्लास को यहाँ पर ज्वाइन कर पाएंगे। और इस क्लास को ज्वाइन करने के साथ ही साथ आपको यहाँ पर डिस्काउंट भी मिल जाएगा। जो भी आपकी फ़ीस रहेगी वो फीस आपकी टेन परसेंट ऑफ हो जाएगी। टारगेट टेन अगर आप वहाँ पर कोड यूज़ करते हैं। इसके अलावा आपको ये भी याद रखना है कि इस कोर्स को परचेज करने के बाद आपको एसएससी सेक्शन में और किसी भी कोर्स को परचेज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि अगर आप एसएससी सेक्शन में मैथ्स पढ़ते हैं या रीजनिंग पढ़ना चाहते हैं या इंग्लिश पढ़ना चाहते हैं तो सभी टॉप एजुकेटर्स की पेड क्लासेस आप फ्री ऑफ कॉस्ट देख सकते हैं। इस क्लास को ज्वाइन करने के साथ आप सभी इंपॉर्टेंट और जो टॉप एजुकेटर्स हैं उनकी क्लासेस फ्री ऑफ कॉस्ट आप देख सकते हैं। आपको उनके लिए कोई भी अमाउंट पे करने की ज़रूरत नहीं है। फॉर एग्जाम्पल अगर मान लेते हैं मैथ्स में आप प्रबल सर की क्लास चाहते हैं या फिर साहिल सर की क्लास चाहते हैं या फिर धांसू सर की क्लास चाहते हैं या फिर राहुल सर की क्लास चाहते हैं, जितने भी आपके मैथ्स के टॉप एजुकेटर्स हैं, आपने इस कोर्स को परचेज किया तो आप मेरे द्वारा पढ़ाई गई ज्योग्राफी और इंडियन ज्योग्राफी और वर्ल्ड ज्योग्राफी तो पढ़ेंगे ही, मैथ्स के सभी एजुकेटर्स की जो पेड क्लासेस है वो भी आप देख पाएंगे, सेम रीजनिंग में सेम इंग्लिश में। कुल मिलाकर एक कोर्स परचेज करने के बाद आपको यहाँ पर एसएससी सेक्शन में कोई और कोर्स परचेज करने की नीड नहीं होगी जब तक इस कोर्स की वैलिडिटी आपकी रहेगी। बहुत ही बेहतरीन ऑफर है, आप इस ऑफर का लाभ उठाइए और यहाँ पर ज्वाइन कीजिए। Wifi study YouTube channel, bank exam YouTube channel को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इसी चैनल पर आपकी सभी क्लासेस यहां पर चलेंगी। एसएससी एग्जाम चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, यूजीसी नेट और सीएसआईआर नेट, इन सभी यूट्यूब चैनल्स की जो लिंक है वो आपको यहां पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। सभी लोग यहां पर रेडी लिखकर बता दीजिए, सर वी आर रेडी। अब हम लोग रिवीजन सेशन की तरफ बढ़ चलते हैं। जल्दी से मुश्किल से सात से आठ मिनट के अंदर हम लोग कल की क्लास के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को यहाँ पर रिवाइज करेंगे और फिर आज हम लोग यहाँ पर न्यूज़ बॉक्स की तरफ बढ़ चलेंगे। ओके, हाँ एकता तिवारी जी मैं बेटर हूँ, एक दो दिन से थोड़ा सा अभी क्लास थोड़ा सा हेल्थ इशू काफ़ी अभी भी है, but I am now feeling better. But चलिए ठीक है, वो हेल्थ इशू चलता रहता है, लेकिन अभी दो दिन से कुछ ज़्यादा ही ख़राब हो गया था, इस वजह से थोड़ा सा ज़्यादा दिक्कत आने लगी। चलिए पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने कल डिस्कस हुआ था, जल्दी से फटाक से आंसर यहाँ पर करके बताइए कि करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा। अठारह वर्ष से कम उम्र के श्रमिकों के लिए, मतलब बाल श्रमिकों की बात कर रही है, जिनसे बाल श्रम करवाया जाता है, वो छोटे छोटे बच्चे जिनको इस उम्र में एजुकेशन और स्कूल जाना चाहिए, उनको यहाँ पर उनसे मजदूरी कराई जाती है। ऐसे बच्चों को स्कूली शिक्षा को प्रोत्साहित करने के लिए, वापस से स्कूल भेजने के लिए किस राज्य के द्वारा यहाँ पर बाल श्रमिक विद्या योजना की शुरुआत की गई है? योजना का नाम याद रखिएगा, बाल श्रमिक विद्या योजना। करेक्ट आंसर यहां पर बनता है Uttar Pradesh, option number one here is the right answer. Uttar Pradesh के वर्तमान चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ बनेंगे, वेरी गुड। गवर्नर की बात करते हैं, आनंदीबेन पटेल यहां की गवर्नर बनेंगी, वेरी गुड। राजधानी आपकी बनती है एलके यानी कि लखनऊ। लखनऊ किस नदी पर है? लखनऊ गोमती नदी पर है। गोमती नदी किस नदी की सहायक नदी है? गोमती गंगा नदी की सहायक नदी है।
यहाँ का जो हाई कोर्ट है, उत्तर प्रदेश का जो हाई कोर्ट है वो कहाँ मौजूद है? वो आपका मौजूद है आपका प्रयागराज या फिर इलाहाबाद में, याद रखिएगा। और भारत का सबसे पुराना हाई कोर्ट बनता है Kolkata high court. Kolkata high court is the oldest high court of India and the latest high court and the latest high court of India is the Andhra Pradesh high court, is the Andhra Pradesh high court. Total number of high courts in India 25, ये पॉइंट आप लोग याद रखेंगे। उत्तर प्रदेश के राजकीय पशु के बारे में कल मैंने आपको बताया था कि स्टेट एनिमल क्या बनता है यूपी का, तो जल्दी से आप लोग अब टाइप करके मुझे बताओ कि स्टेट एनिमल ऑफ यूपी क्या बनता है, ये आप लोग जल्दी से टाइप करके मुझे यहाँ पर बता देंगे। रोहित रंजन जी वेरी गुड। नवाबों का शहर भी उत्तर प्रदेश को कहते हैं और चिकनकारी जो कि एक तरह की कढ़ाई होती है कपड़ों पर, और जरदोजी के लिए जीआई टैग भी आपका लखनऊ शहर को मिला हुआ है। राज्य के स्वामित्व वाले जनजातीय छात्रावास के लिए, जनजाति मतलब कि जो आपके ट्राइबल हॉस्टल बने हुए हैं जो कि आदिवासी और जनजातीय छात्रों के लिए होते हैं, उनको यहाँ पर आईएसओ प्रमाणन प्राप्त करने वाला देश का पहले राज्य बताइए कि जहाँ के हॉस्टल्स को यहाँ पर आईएसओ प्रमाण पत्र दिया गया है। सही जवाब यहाँ पर बनता है उड़ीसा। उड़ीसा के वर्तमान चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक जी हैं, जबकि अगर मैं गवर्नर की बात करता हूँ तो गणेशी लाल जी यहाँ के गवर्नर बनते हैं। उड़ीसा की राजधानी आपकी भुवनेश्वर बनती है। हाल ही में अम्फान तूफान की वजह से जो नुकसान हुआ उसकी वजह से 500 करोड़ का राहत पैकेज केंद्र सरकार ने उड़ीसा सरकार को यहां पर प्रोवाइड किया है। ये पॉइंट आप लोग यहां पर याद रखेंगे। स्वयं डियर गलत आंसर है डियर, स्वयं डियर नहीं है, बारह सिंगा है। जितने भी लोगों ने बारह सिंगा, वर्षा त्रिपाठी जी स्वयं डियर गलत आंसर होगा। यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? बारह सिंघा। क्या होगा? बारह सिंघा। बारह सिंघा उत्तर प्रदेश के अलावा मध्य प्रदेश का भी राजकीय पशु बनता है, यानी कि स्टेट एनिमल बनता है। ये पॉइंट भी आप लोग याद रखेंगे। अगला question, captain Arjun Madhya Pradesh, sorry captain Arjun Madhya railway की रेलवे सुरक्षा बल के द्वारा, रेलवे सुरक्षा बल का मतलब होता है रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स। कई बार आरपीएफ का फुल फॉर्म भी आपसे पूछा जाएगा कि what is the full form of RPF. तो यहाँ पर आप इस गाड़ी पर भी देख सकते हैं, यहाँ पर भी आपका आरपीएफ लिखा हुआ है। आरपीएफ यानी कि रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स। कभी आप रेलवे स्टेशन गए हैं तो उसकी सुरक्षा रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के जिम्मे होती है। तो आरपीएफ द्वारा शुरू किया गया एक रोबोट डिवाइस है जिसका नाम है कैप्टन अर्जुन। इस डिवाइस को किस शहर में ट्रेनों में सवार होने वाले यात्रियों की स्क्रीनिंग के लिए, कोरोना वायरस स्क्रीनिंग के लिए यहाँ पर लगाया गया है? तो याद रखिएगा पुणे शहर में स्क्रीनिंग के लिए यहाँ पर लगाया गया है। पुणे शहर बैंक ऑफ महाराष्ट्र का हेडक्वार्टर भी बनता है, याद रखिएगा। बैंक ऑफ महाराष्ट्र की स्थापना 1935 में हुई थी और 1935 में ही रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की भी स्थापना होती, याद रखिएगा। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर मुंबई में मौजूद है, जबकि बैंक ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर पुणे में मौजूद है। और डेक्कन क्वीन के नाम से भी, डेक्कन क्वीन के नाम से भी आपका जाना जाता है कौन? पुणे शहर को डेक्कन क्वीन भी आपका कहा जाता है। रेलवे की बात यहाँ पर हो रही है तो total number of railway zone की अगर हम बात करते हैं, how many railway zones there in India, तो total number of railway zones आपके बनते हैं 18।
अच्छा, इन 18 रेलवे जोन्स में से लार्जेस्ट रेलवे जोन क्या बनता है, जरा मुझे जल्दी से टाइप करके कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछते हैं। Largest railway zone of India, Bharat का सबसे बड़ा रेलवे जोन क्या बनता है? टोटल नंबर ऑफ एट जो जोन बनते हैं इंडिया में वो 18 है, और 18वां जो रेलवे जोन आपका बनता है वो बनता है south coast railway. South coast railway का हेडक्वार्टर आपका विशाखापत्तनम में मौजूद है, और विशाखापत्तनम को सिटी ऑफ डेस्टिनी के नाम से भी जाना जाता है, और इसे ईस्ट कोस्ट का गहना भी कहा जाता है, ज्वेल्स ऑफ ईस्ट कोस्ट भी कहा जाता है विशाखापत्तनम को। भारत में रेलवे के जनक कहे जाते हैं, फादर ऑफ इंडियन रेलवे वो कहे जाते हैं आपके कौन? लॉर्ड डलहौजी, याद रखिएगा। और सबसे पहले जो रेलवे की ट्रेन आपकी चली थी, सबसे पहले ट्रेन अठारह सौ तिरपन में चली थी मुंबई से ठाणे के बीच में। मुंबई से ठाणे के बीच में मुंबई का एक स्टेशन बनता है बोरीवली स्टेशन, तो मुंबई के बोरीवली स्टेशन से 34 किलोमीटर दूर ये ट्रेन आपकी पहुँची थी। कहाँ पर? ठाणे, अ, सिटी में, याद रखिएगा। सबसे बड़ा जो रेलवे जोन है, सोनम सोनी जी बिल्कुल आपने बिल्कुल सही जवाब दिया है। अमित कुमार वेरी गुड, सुखवीर जी बिल्कुल सही जवाब है। प्राची, प्राची जी आपने भी सही आंसर दिया है। लार्जेस्ट जो रेलवे जोन बनता है वो बनता है नॉर्दर्न रेलवे जोन। अच्छा, नॉर्दर्न रेलवे जोन का हेडक्वार्टर क्या बनता है जरा मुझे टाइप करके बताइएगा। और एक पॉइंट हमेशा याद रखिएगा कि कोलकाता जो शहर है, कोलकाता जो सिटी है, वो आपके तीन अलग-अलग रेलवे जोन का हेडक्वार्टर बनता है। तो सबसे ज़्यादा जो रेलवे जोन का हेडक्वार्टर बनता है वो कौन बनता है? वो बनता है कोलकाता शहर। ये पॉइंट आप लोग याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन, देश में निवेश मतलब कि इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करने के लिए भारत सरकार के द्वारा 7 सदस्यीय एम्पावर्ड ग्रुप ऑफ सेक्रेटरीज यहाँ पर बनाए गए हैं। उसके प्रमुख कौन है? क्योंकि जब भी कोई कमेटी या कोई भी, अ, यहाँ पर ग्रुप ऑफ, अ, मेंबर्स या सेक्रेटरीज बनाया जाता है तो उसके जो हेड होते हैं वो आपके यहाँ पर इंपॉर्टेंट बनते हैं। तो कैबिनेट सेक्रेटरी इसके क्या बनाए गए हैं? अ, हेड बनाए गए हैं, जिनका नाम बनता है राजीव गौबा। राजीव गौबा साहब को यहाँ पर कैबिनेट सेक्रेटरी जो हैं आपके, उन्हें इस एम्पावर्ड ग्रुप ऑफ सेक्रेटरीज का हेड बनाया गया है। घरेलू हिंसा मतलब कि डोमेस्टिक वायलेंस और दुर्व्यवहार मतलब कि सही व्यवहार ना होना, ठीक है, अब्यूज होना के खिलाफ महिलाओं के समर्थन में और उनके सशक्तिकरण में, एम्पावरमेंट के लिए किस शहर में स्त्री योजना की शुरुआत की गई थी? अब स्त्री से मतलब वो वाली मूवी मत याद कर लेना कि कल ओ स्त्री कल आना, नहीं, स्त्री मतलब कि फीमेल की बात हो रही है यहाँ पर। घरेलू हिंसा दुर्व्यवहार को रोकने के लिए यहाँ पर महिलाओं के समर्पण में हैदराबाद शहर में इस योजना को शुरू किया गया है। हैदराबाद की स्थापना किस निजाम के द्वारा की गई थी, उस निजाम का नाम मुझे टाइप करके बताइएगा। हैदराबाद शहर को किस निजाम ने स्थापित किया था? वर्तमान में हैदराबाद शहर की बात करते हैं तो मूसी नदी के किनारे हैदराबाद शहर आपका मौजूद है। और चार मीनार के लिए सबसे खा, अच्छा खासा, चार मीनार के लिए सबसे अच्छा खासा हैदराबाद शहर आपका जाना जाता है। किस निज़ाम के द्वारा हैदराबाद शहर को स्थापित किया गया था ये आपको बताना है। और हैदराबाद शहर भारत में शामिल नहीं होना चाहता था। हैदराबाद के जो निज़ाम थे वो 1948 में भारत में शामिल नहीं होना चाहते थे, तो ऑपरेशन पोलो चलाया गया था हैदराबाद शहर से। एक ऑपरेशन याद रखिएगा, ऑपरेशन पोलो 1948 में ये पोलो ऑपरेशन चलाया गया था ताकि हैदराबाद को भारतीय संघ में आपका मिलाया जा सके। स्त्री योजना का फुल फॉर्म बनता है C C terms respect equality and empowerment. Very good, यहां पर आंसर दिया अमित कुमार जी ने, वेरी गुड। मानस की बात करते हैं, ये Static GK का क्वेश्चन है कि मानस वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है। जिस राज्य में स्थित है वो तो आप लोग बताएंगे, लेकिन ये भी याद रखिएगा कि मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जिस नदी के किनारे है उस नदी का नाम बनता है मानस। तो याद रखिएगा मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के पास से आपकी, आ, मानस रिवर भी आपकी फ्लो होती है। करेक्ट आंसर यहाँ पर बनता है असम। असम राज्य में आपका काजीरंगा नेशनल पार्क भी आपका मौजूद है, जो कि एक सींग वाले गेंडों के लिए आपका विश्वविख्यात है या विश्व प्रसिद्ध है, याद रखिएगा। आंध्र प्रदेश में सोमशिला बांध किस नदी पर बनाया गया है? एक डैम के ऊपर क्वेश्चन ये बनता है, सोमशिला डैम। हाँ, असम वहां पर बिल्कुल सही है। करेक्ट आंसर पर बनता है पेन्नार रिवर। अगला क्वेश्चन, अब कोई क्वेश्चन नहीं है, रिवीजन इस सेशन कंप्लीट हुआ। यहां तक सारी बातें समझ में आई हो और क्लास पसंद आई हो तो सभी लोग एक बार यहां पर लाइक जरूर कर दें क्लास को, सभी लोग थम्स अप जरूर कर दें। न्यूज़ बॉक्स के लिए आप सभी तैयार हैं तो एक बार यस लिखकर बताइएगा। न्यूज़ बॉक्स यानी कि इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो कल की आपकी बनती है उनके ऊपर ये न्यूज़ बॉक्स आपके लिए क्रिएट किया गया है। Very good Sonu Kumar ji, Bihu festival भी असम में मनाया जाता है, बिल्कुल सही कहा आपने। बिहू वहां पर साल में तीन बार मनाया जाता है, ये भी याद रखिएगा। मैंने आपको एक ट्रिक बताई है, असम की बहू तो असम बिहू, तो बिहू नाम का फेस्टिवल असम में साल में तीन बार सेलिब्रेट होता है, जो कि आपका एक फसल कटाई का उत्सव होता है। चलिए, पहली इंपॉर्टेंट न्यूज आपके लिए क्या बनती है कि चीफ मिनिस्टर है, नाम बनता है उद्धव ठाकरे साहब। कहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं? ये मद-, ये महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर हैं। एंड डॉक्टर हर्षवर्धन जो कि हमारे हेल्थ मिनिस्टर बनते हैं, उन्होंने ई लॉन्च किया है, मतलब कि वर्चुअल लॉन्चिंग की है किसकी? आई फ्लोज। और आई फ्लोज क्या है? एक वाटर वार्निंग सिस्टम है जो कि मुंबई शहर के लिए है। यानी कि इतनी बात समझ में आ गई होगी कि आई फ्लोज नाम का एक water sorry flood warning system Mumbai में इंस्टॉल किया गया है और इसको इनॉग्रेट किया है महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर उद्धव ठाकरे साहब ने और हर्षवर्धन जो कि हमारे हेल्थ मिनिस्टर हैं। फ्लड वार्निंग सिस्टम क्या होता है? जो कि बाढ़ को रोकने के लिए होता है, या अगर बाढ़ आ रही है तो उसके बारे में आगाह करने के लिए होता है, चेतावनी देने के लिए होता है। आई फ्लो का फुल फॉर्म भी याद रखिएगा, आई फ्लो का फुल फॉर्म एग्जाम में पूछा जाएगा। इसका फुल फॉर्म बनता है integrated flood warning system. Note कर लीजिएगा, इंटीग्रेटेड फ्लड वार्निंग सिस्टम। मैं नेक्स्ट क्लास में आपसे पूछूंगा integrated flood warning system I flow, इसका फुल फॉर्म यहां पर बनता है। क्लियर है? The system monitors the flood activities by providing early warning in the city during the high rainfall and cyclone events by early as 3 days in advance. यानी कि इस प्रणाली के तहत अगर इस शहर में उच्च वर्षा होती है, बहुत ज़्यादा बारिश होती है या फिर चक्रवात आने की घटना होती है, तो चक्रवात आने की घटना के दौरान 3 दिन पहले ही प्रारंभिक चेतावनी ये जारी कर पाएगा बाढ़ की गतिविधियों की निगरानी, निगरानी के लिए।
हाल ही में मुंबई शहर से कौन सा चक्रवात टकराया था, उस चक्रवात का नाम मुझे टाइप करके बताइए जो कि आपका अरब सागर में आपका उठा था। तो अगर कोई चक्रवात आता है या अगर कोई बहुत ज़्यादा बारिश होती है तो ऐसी कंडीशन में ये जो आपका आई फ्लो सिस्टम है, इंटीग्रेटेड फ्लड वार्निंग सिस्टम है, ये पहले से आगाह करेगा, तीन दिन पहले आगाह कर देगा। तो ये बहुत अच्छी बात है कि इस शहर को और जान माल को खराब होने से यहाँ पर बचाया जा सकता है। उस चक्रवात का नाम मुझे जल्दी से टाइप करके यहाँ पर बता दीजिएगा और ये भी बता दीजिएगा कि उस चक्रवात का नाम किस कंट्री के द्वारा रखा गया था। और अगर अब अगला चक्रवात या तो अरब सागर में उठता है या फिर बंगाल की खाड़ी में उठता है तो उसका नाम क्या होगा और उसका नाम किस देश के द्वारा रखा गया है, ये भी जल्दी से मुझे टाइप करके बता दीजिएगा। महाराष्ट्र के बारे में अभी अभी हमने देखा कि यहाँ के चीफ मिनिस्टर का नाम बनता है उद्धव ठाकरे साहब, यहाँ के गवर्नर आपके बनते हैं भगत सिंह कोश्यारी। क्या बनते हैं? भगत सिंह कोश्यारी यहाँ के आपके गवर्नर बनते हैं। एनिमल की बात करते हैं, स्टेट एनिमल बनता है यहाँ पर इंडियन जायंट स्क्वायरल, जो एक गिलहरी होती है, ये गिलहरी महाराष्ट्र की स्टेट एनिमल बनती है। बर्ड की बात करते हैं तो ग्रीन पिजन हरा कबूतर, ग्रीन पिजन हरा कबूतर महाराष्ट्र में स्टेट बर्ड बनता है। फ्लावर की बात करते हैं तो तमहान या फिर जरुल नाम का जो फ्लावर होता है वो यहाँ पर करेक्ट आंसर बनेगा। स्टेट ट्री की बात करते हैं तो तमहान नाम का वृक्ष या फिर इसे मैंगो वृक्ष जिसे हम लोग कहते हैं मैंगो, यानी कि आम का जो वृक्ष है वो यहाँ का राजकीय वृक्ष बनता है। मैंगो की अगर हम लोग बात करें, अब तो खाने को मिलने लग गए होंगे, तो मैंगो भारत का नेशनल फ्रूट भी आपका बनता है। ये पॉइंट भी आप लोग याद रखिएगा, ये पॉइंट भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट बनता है। अगर यहाँ पर मैं बात करता हूँ, प्रज्ञा त्रिपाठी जी ने सब कुछ बता ही दिया है कि अम्फान नाम का जो तूफान है वो थाईलैंड के द्वारा नाम दिया गया था। ये अरब सागर की जगह नहीं बल्कि बंगाल की खाड़ी में उठा था। बांग्लादेश ने निसर्ग नामक तूफान का नाम दिया था। अगला तूफान अगर अरब सागर या बंगाल की खाड़ी में उठता है तो उसका नाम होगा गति, और जिसका नाम यहाँ पर इंडिया के द्वारा दिया गया है। वेरी गुड, वेरी नाइस। जितने भी लोगों ने यहाँ पर आंसर दिया है वो सभी यहाँ पर बधाई के पात्र हैं। गति अगला होगा जो कि इंडिया में होगा। रोहित जी बिल्कुल सही कहा आपने। अगला क्वेश्चन, अगली इंपॉर्टेंट न्यूज बनती है एग्जिम बैंक के बारे में। एग्जिम बैंक एक तरह का डेवलपमेंट बैंक है। एग्जिम बैंक एक तरह का डेवलपमेंट बैंक है, जैसे कि आपका डेवलपमेंट बैंक होता है नाबार्ड, है ना। नाबार्ड के अलावा और कौन-कौन से डेवलपमेंट बैंक है, जैसे कि आपका है नेशनल हाउसिंग बैंक एनएचबी, जैसे कि आपका बनता है SIDBI, small industries development bank of India. ये सभी आपके डेवलपमेंट बैंक बनते हैं, ये आपके कमर्शियल बैंक नहीं बनते। डेवलपमेंट बैंक और कमर्शियल बैंकों में सबसे बड़ा मुख्य अंतर ये होता है कि कमर्शियल बैंक आपके प्रॉफिट के लिए वर्क करते हैं, कस्टमर सेटिस्फैक्शन के साथ ये एक प्रॉफिट के लिए वर्क करते हैं, लेकिन जो आपके डेवलपमेंट बैंक होते हैं उनका मेन मोटिव डेवलपमेंट होता है अपने अपने क्षेत्रों में। जैसे कि अगर मैं नाबार्ड की बात करता हूँ तो national bank for agriculture and rural development, NABARD का हेडक्वार्टर टाइप करके मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। तो नाबार्ड का फुल फॉर्म है national bank for agriculture and rural development. तो एग्रीकल्चर एंड रूरल डेवलपमेंट को या भारत में कृषि क्षेत्र को या फिर ग्रामीण परिवेश को विकसित करना, उसका विकास करना ही नाबार्ड का काम है। तो ये डेवलपमेंट के लिए वर्क करेगा। नेशनल हाउसिंग बैंक की बात करते हैं तो भारत में हाउसिंग सेक्टर को कंट्रोल करना और उसको डेवलप करने का काम है। सिडबी का फुल फॉर्म बनता है small industries development bank of India. तो सिडबी जो है वो स्मॉल इंडस्ट्रीज को डेवलप करने के काम में आपका लगा रहेगा। ये कमर्शियल बैंक नहीं है जो प्रॉफिट के लिए काम करे, ये डेवलपमेंट बैंक है। ये स्मॉल इंडस्ट्रीज के क्षेत्र को डेवलप करने के लिए काम बनता है, काम करता है, उसके लिए पॉलिसी बनाता है, उसके लिए नीतियां बनाता है। याद रखिएगा। इतनी बात यहां तक समझ में आ गई हो तो एक बार यस लिखकर बता दीजिएगा। नाबार्ड का हेडक्वार्टर आपका मुंबई में मौजूद है, एनएचबी का हेडक्वार्टर आपका नई दिल्ली में मौजूद है और सिडबी का हेडक्वार्टर आपका कहां मौजूद है? अभी अभी उस शहर का मैंने नाम लिया था। सिडबी का हेडक्वार्टर कहां पर मौजूद है? टाइप करके कमेंट बॉक्स में। अब इसी तरह से एक बैंक आपका बनता है एग्जिम बैंक, ठीक है। एग्जिम बैंक की अगर हम लोग बात करते हैं, एग्जिम बैंक का फुल फॉर्म बनता है एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक। तो ये बैंक भारत की एक्सपोर्ट इंपोर्ट पॉलिसियों के लिए नीतियां बनाता है। एक्सपोर्ट और इंपोर्ट को फैसिलिटेट करना इस बैंक का काम है। इसका हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में मौजूद है। वर्तमान एमडी यानी कि मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ यानी कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर इसके जो बनते हैं बनते हैं डेविड रस्किन्हा। नाम थोड़ा अजीब था इसलिए हिंदी में भी लिख दिया। डेविड रस्किन्हा इसके क्या बनते हैं? वर्तमान एमडी एंड सीईओ बनते हैं। और एग्जिम बैंक की स्थापना 1982 में हुई थी, याद रखिएगा। तो सर न्यूज़ क्या है? न्यूज़ ये है कि एग्जिम बैंक ने सैंक्शन किए हैं 215.68 मिलियन एलओसी। एलओसी का फुल फॉर्म यहाँ पर लाइन ऑफ कंट्रोल नहीं है, एलओसी का फुल फॉर्म यहाँ पर लाइन ऑफ क्रेडिट है। क्या बनता है एलओसी का full form? Line of credit provide की है, यानी कि एक अमाउंट है, एक तरह से यहाँ पर लोन जो वगैरह दिया जाता है उस लोन को और बढ़ा दिया है। किसके लिए? मालावी गवर्नमेंट के लिए। और मालावी गवर्नमेंट इस पैसे का इस्तेमाल कहाँ करेगी? ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई स्कीम्स में करेगी। अपने कंट्री में जो पानी या पीने वाले पानी की योजनाएं हैं उनके लिए यहाँ पर काम करेगी। Sonam Soni ji very good. Lucknow शहर में small industrial development bank of India का हेडक्वार्टर आपका मौजूद है। बिल्कुल सही आंसर आपके द्वारा किया गया है। ये न्यूज़ समझ में आ गई है तो एक बार यस लिखकर बता दीजिएगा, क्योंकि मुझे लग रहा है शायद कंफ्यूजन हो रही है आपको। Exim Bank sanctions 215.68 million line of credit to Malawi government for drinking water supply. Exim Bank के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन दे दी है। अब मालावी की बात करते हैं। मालावी की जो राजधानी बनती है वो लिलोंगवे बनती है। क्या बनती है? लिलोंगवे आपकी राजधानी बनती है मालावी की। और क्वाचा यहाँ की क्या बनती है? राजधानी बनती है, सॉरी करेंसी जो बनती है, मुद्रा बनती है, वो क्वाचा नाम की मुद्रा आपकी यहाँ पर बनती है। मालावी की बात भी कर लेते हैं, कई लोगों को अभी ये नहीं पता होगा, एक्चुअली मुझे भी नहीं ठीक से पता था कि मालावी कहाँ पर एग्जैक्ट उसकी लोकेशन क्या है। मुझे इतना पता था कि मालावी अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में मौजूद है, लेकिन एग्जैक्ट लोकेशन के लिए मैंने भी सर्च किया, आप भी यहाँ पर देखिए। मालावी आप देख सकते हैं यहाँ पर लेक विक्टोरिया के पास आपका एक कंट्री यहाँ पर मौजूद है। और मालावी जो कंट्री है वो लेक मालावी के पास आपका मौजूद है। आपसे पूछा जा सकता है कि मालावी कंट्री के नाम से कौन सा झील है या इस कंट्री के नाम से झील भी बनती है, तो बिल्कुल बनती है, लेक मालावी झील आपकी यहाँ पर बनती है।
कौन कौन से कंट्रीज के पड़ोसी देश हैं? तो मोजाम्बिक इसका पड़ोसी देश है। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूं आपसे, जाम्बिया इसका एक पड़ोसी देश है और तंजानिया इसका एक पड़ोसी देश है। तीन पड़ोसी देश आपके यहाँ पर बनते हैं। मालावी के बारे में कहाँ पर मौजूद है? ये अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में आपका मौजूद है। अफ्रीकन कॉन्टिनेंट एक ऐसा कॉन्टिनेंट बनता है। बताइए सोनम सोनी जी, कहाँ पर डाउट रह गया है, कहाँ पर डाउट है? मुझे डाउट बता दीजिए, मैं क्लियर कर दूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। बताइए डाउट क्या है वो मुझे बता दीजिएगा। एग्जिम बैंक ने 215 मिलियन यूएस डॉलर का लाइन ऑफ क्रेडिट, मतलब कि पहले से यहाँ पर जो उधार दिया गया है या पहले से जो बात कही गई थी उसके तहत या पहले से एग्रीमेंट हो गया होगा कि आगे चल के भैया हम आपके देश में ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई के लिए कुछ आपको उधार दे देंगे, तो अब जाकर वो लाइन ऑफ क्रेडिट यहाँ पर इस कंट्री को प्रोवाइड किया गया है। किसके द्वारा? एग्जिम बैंक के द्वारा। याद रखिएगा एग्जिम बैंक का हेडक्वार्टर मुंबई, महाराष्ट्र, सीईओ बनते हैं डेविड रस्किन्हा। मालावी की बात करते हैं, लिलोंगवे यहाँ की राजधानी है, जबकि क्वाचा यहाँ की करेंसी आपकी बनती है। क्लियर रहा हो तो एक बार इस लेकर बता दीजिएगा सोनम सोनी जी। चलिए आगे बात करते हैं अगली इंपॉर्टेंट न्यूज़ की। अगली इंपॉर्टेंट न्यूज़ पंजाब से आ रही है और पंजाब के चीफ मिनिस्टर हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह, और यहाँ पर आप उन्हें फोटो में भी देख सकते हैं। इनके हाथ में कुछ यहाँ पर एक योजना, एक मोबाइल फ़ोन, बड़ा सा मोबाइल फ़ोन है, ये किसी चीज़ का इनॉग्रेशन करते हुए नजर आ रहे हैं। पंजाब के चीफ मिनिस्टर हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह। पंजाब के चीफ मिनिस्टर हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह। उन्होंने क्या लॉन्च किया है? सर्विलांस ऐप लॉन्च किया है। कौन सा ऐप लॉन्च किया है? सर्विलांस ऐप यहाँ पर लॉन्च किया है, जिसका नाम बनता है घर घर निगरानी ऐप। क्या बनता है? घर घर निगरानी ऐप टू डिटेक्ट कोविड नाइन्टीन। तो इतनी बात यहाँ पर समझ लीजिएगा कि घर घर निगरानी ऐप हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये लॉन्च किया गया है पंजाब गवर्नमेंट के द्वारा। The application had been developed, इस एप्लीकेशन को विकसित किया गया है और इसको डिजाइन किया गया है in house by the health department, राज्य के ही हेल्थ डिपार्टमेंट के द्वारा इसे इन हाउस यहाँ पर डेवलप किया गया है। अच्छी बात है। The survey will be conducted by the accredited social health workers, जिनको हम आशा वर्कर्स कहते हैं, एंड द कम्युनिटी वॉलंटियर्स। तो यानी कि इस एप्लीकेशन के माध्यम से जो आपकी आशा वर्कर्स है वो घर घर जाकर, जो कम्युनिटी वॉलंटियर्स हैं वो घर घर जाकर यहाँ पर क्या करेंगे, सर्वे करेंगे और घर घर जाकर निगरानी होगी इस एप्लीकेशन के माध्यम से। कोई ऐसा तो नहीं जो घर में रह रहा हो और कोविड नाइन्टीन के लिए पॉजिटिव हो। यहाँ तक सारी बातें समझ में आ रही हैं तो एक बार यस लिखकर मुझे बता दीजिएगा। पंजाब की बात करते हैं, कैपिटल बनती है चंडीगढ़, चंडीगढ़ कैपिटल बनती है हरियाणा के लिए भी, याद रखिएगा। Okay, captain Amarinder Singh Indian National Congress से यहाँ के चीफ मिनिस्टर बनते हैं और गवर्नर यहाँ पर बनते हैं विजयेंद्र पाल जी, जिन्हें हम लोग वीपी सिंह बदनौर के नाम से भी आपके जानते हैं। तो वीपी सिंह बदनौर यहाँ के गवर्नर हैं, कैप्टन अमरिंदर सिंह यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं, चंडीगढ़ यहाँ की राजधानी बनती है। ये सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आप सभी के एग्जाम के लिए ज़रूरी है। और क्या Static GK में पूछा जा सकता है सर? तो यही पूछा जा सकता है कि पंजाब राज्य का स्टेट एनिमल क्या बनता है? तो स्टेट एनिमल बनता है ब्लैक बक। क्या बनता है? ब्लैक बक यहाँ का स्टेट एनिमल बनता है। अच्छा, मैंने कहीं सुना है कि ब्लैक बक नेशनल पार्क भी आपका मौजूद है। ये ब्लैक बक जानवर है जो आप देख सकते हैं, ये हिरण की प्रजाति ही होती है, एक तरह की हिरण की प्रजाति होती है जो आप यहाँ पर देख रहे हैं। तो आपको यहाँ पर ये बताना है कि पंजाब का जो स्टेट एनिमल बनता है ब्लैक बक, और ब्लैक बक के नाम पर एक नेशनल पार्क हमारे देश में स्थापित है, किस राज्य में है, उस राज्य का नाम मुझे जल्दी से टाइप करके कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। स्टेट बर्ड की बात करते हैं तो बाज, जिसे हम लोग ईगल कहते हैं, और ये भी याद रखिएगा कि बाज या ईगल अमेरिका यानी कि यूएसए का जो नेशनल बर्ड बनती है, यूएस, यूएसए की जो नेशनल बर्ड बनती है, हमारे देश की नेशनल बर्ड क्या है? मोर है, पीकॉक है, लेकिन अमेरिका का जो नेशनल बर्ड बनता है वो बाज ही बनता है, बाल्ड ईगल ही बनता है। ये यहाँ का पंजाब का भी स्टेट बर्ड यहाँ पर बनता है। ट्री की बात करते हैं तो शीशम, शीशम नाम का जो पेड़ होता है, शीशम का जो वृक्ष होता है वो वहाँ का स्टेट ट्री आपका बनता है। ओके, सभी लोग लाइक करते हुए चलेगा। सारी बातें अगर क्लियर होती हुई चल रही हैं, इन्फॉर्मेशन अच्छी लग रही है तो सभी लोग लाइक करते हुए चलेंगे। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन आप सब, अगली इन्फॉर्मेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के सामने। फॉर्मर नासा एस्ट्रोनॉट, एस्ट्रोनॉट का मतलब होता है अंतरिक्ष यात्री। पूर्व अंतरिक्ष यात्री कहाँ की? नासा की। नासा का full form National Aeronautics and Space Administration. NASA का हेडक्वार्टर कहाँ पर बनता है? जल्दी से टाइप करके कमेंट बॉक्स में बताइएगा। नासा की अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ, चलिए नासा की अगर मैं बात करता हूं तो नासा एस्ट्रोनॉट है और जियोलॉजिस्ट है। नाम उनका जो बनता है वो बनता है कैथी सुलिवन। नाम याद करने का प्रयास कीजिएगा, कैथी सुलिवन। इमेज में आप इनको यहां पर देख सकते हैं, ये आपकी कैथी सुलिवन है। Become first women to reach deepest point of the ocean, यानी कि दुनिया में जो महासागरी सबसे गहरा जो महासागर है या महासागर में सबसे गहरी जो जगह बनती है वहां तक पहुंचने वाली ये पहली अंतरिक्ष यात्री और भूगर्भ शास्त्री बनी है। नाम बनता है कैथी सुलिवन। और आप सभी को शायद ये पता होगा कि दुनिया में सबसे गहरी जो जगह बनती है किसी भी महासागर में वो प्रशांत महासागर में बनती है। प्रशांत महासागर का मैरियाना ट्रेंच यानी कि मैरियाना गर्त, गर्त मतलब एक गहरी जगह होती है। तो प्रशांत महासागर के बारे में एक पॉइंट तो ये याद रखना है कि ये दुनिया का सबसे बड़ा महासागर बनता है और प्रशांत महासागर जिस आकार में फैला हुआ है वो आकार बनता है आपका दीर्घ वृत्ताकार, मतलब कि एक सर्कलाकार शेप में आपका प्रशांत महासागर फैला हुआ है, ये बात भी याद रखिएगा। जबकि हिंद महासागर जो कि हमारे देश के नाम से लिया गया नाम है वो ट्रायंगुलर शेप में आपका फैला हुआ है, जबकि अटलांटिक महासागर आपका एस के शेप में आपका फैला हुआ है। तो दुनिया के महासागर में दुनिया का सबसे बड़ा महासागर प्रशांत महासागर, प्रशांत महासागर की सबसे गहरी जगह जो कि दुनिया में सबसे गहरा ओशियन डीप पॉइंट बनता है, उसे चैलेंजर डीप का नाम दिया गया है। क्या नाम दिया गया है? चैलेंजर डीप, यानी कि दुनिया की सबसे गहरी जगह मरियाना ट्रेंच के सबसे सतह तक पहुंचने के लिए क्या इसको चैलेंजर कहा गया है? इसे चैलेंजर डीप कहा जाता है, ये याद रखिएगा। मैं चैलेंजर डीप आपको यहाँ पर एक बार दिखाना चाहूँगा, पहले मैं आपको मैरियाना ट्रेंच दिखाना चाहूँगा, फिर इसके बाद हम लोग यहाँ पर बढ़ेंगे। ये आपका नॉर्थ पैसिफिक ओशियन है उत्तरी अमेरिका के पास, और ये साउथ पैसिफिक ओशियन है दक्षिणी अमेरिका के पास। ये आपका दक्षिणी अमेरिका है, साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट, ये आपका नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट बनता है, ये तो आप सभी को पता है, बोलो यस, यहाँ तक सर पता है। और मैरियाना ट्रेंच आप देख सकते हैं, यहाँ कहीं आपका मैरियाना ट्रेंच आपका मौजूद है, इसको याद रखिएगा। ऊपर से मैरियाना ट्रेंच कुछ इस तरीके से आपको नजर आता है, गोल कलर का, और कितना गहरी ये जगह है ये साफ यहाँ पर दर्शाता है आप सभी को। अब मैं आपको कुछ और चीज़ें यहाँ पर बता देता हूँ। मैरियाना ट्रेंच की अगर मैं बात करता हूँ तो मैरियाना ट्रेंच दुनिया में किसी भी समुद्री जगह की बात करते हैं सबसे डीपेस्ट पॉइंट बनता है, और मीटर्स में बात करते हैं तो 11,035 मीटर गहरा है, 11,035 मीटर गहरा है आपका मैरियाना ट्रेंच। ये दुनिया की सबसे गहरी जगह यहाँ पर आपकी बनती है। अच्छा, मैं माउंट एवरेस्ट की बात करता हूँ तो माउंट एवरेस्ट 8,848 मीटर ऊंचा है सी लेवल से, और ये जगह सी लेवल से यानी कि समुद्र के तल से 11,035 मीटर नीचे है। आप यहाँ पर देख सकते हैं 11,035 मीटर्स बिलो द सी लेवल। तो अगर हम पूरा का पूरा हिमालय जो कि करीब करीब 9000 मीटर का है, अगर उसको उठाकर इसके अंदर डाल देते हैं तो पूरा का पूरा हिमालय समा सकता है। ये दुनिया की इतनी गहरी जगह है मैरियाना ट्रेंच। और डीप चैलेंजर डीप क्या होता है? चैलेंजर डीप होता है इस सतह पर पहुंचना, मतलब कि अगर कोई भी व्यक्ति मैरियाना ट्रेंच के बिल्कुल सतह तक पहुंच जाता है, 11,035 मीटर की गहराई तक पहुंच जाता है, यहाँ तक सूरज की रोशनी भी नहीं पहुंचती, यहाँ तक सूरज की रोशनी भी नहीं पहुंचती, अगर वहां पहुंच जाता है तो हम कहते हैं वो चैलेंजर डीप यहाँ पर जीत गया है। तो ये चैलेंजर डीप, अ, समझ में आ गया अब ये क्या है, तो एक बार ऐसे लिखकर बता दीजिएगा, ठीक है, एक बार ऐसे लिखकर बता दिए कि यस सर यहाँ तक सारी बातें समझ में आ गई हैं। तो इन्होंने चैलेंजर डीप जीत लिया है। नाम क्या बनता है? कैथी सुलिवन इनका नाम बनता है, याद रखिएगा। ओके, ये पहली अमेरिकन विमेन भी है जिन्होंने स्पेस में, अंतरिक्ष में यहाँ पर क्या किया था, वॉक की थी। कब किया था? 1984। अच्छा, अंतरिक्ष, अंतरिक्ष में जाने वाले सबसे पहले व्यक्ति का नाम जल्दी से मुझे टाइप करके कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अंतरिक्ष में जाने वाले सबसे पहले व्यक्ति का नाम क्या था? अंतरिक्ष में जाने वाला सबसे पहला व्यक्ति एक मेल था, उनका नाम बताइए। और उस मेल के बाद फर्स्ट फीमेल बनती हैं जो कि स्पेस में पहुंचती हैं, कदम रखती हैं। कदम तो नहीं रख पाएंगी क्योंकि जीरो ग्रेविटी है, तो स्पेस में वॉक करती हैं, वो यही हैं कैथी सुलिवन। नाम देख लीजिएगा। She become the first human, ये पहली ऐसी मनुष्य बन गई हैं, पहली ऐसी मानव बन गई हैं Visit both the space की अंतरिक्ष में भी गई और deepest known point of the ocean और महासागर के सबसे गहरी जगह जो अभी तक ज्ञात है वहां पर पहुंची। तो अंतरिक्ष में भी गई और deepest point of the ocean में भी गई। ऐसा करने वाली इकलौती ये मानव बन गई हैं। प्रज्ञा जी ने आंसर दिया है यूरी गागरिन। यूरी गागरिन किस कंट्री से बिलोंग करते थे? ये रशिया से बिलोंग करते थे और दुनिया में सबसे पहले स्पेस में चहलकदमी करने वाले यही व्यक्ति थे। बोलो यहां तक सारी बातें समझ में आ गई हैं सर, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। तो एक बार यस लिखकर बता दीजिएगा। ईओस नाम की कंपनी है, इस खोज के लिए या ये जो पूरा रिसर्च प्रोग्राम था ये किस कंपनी के द्वारा कोऑर्डिनेट किया गया है? ईओस एक्सपीडिशंस नाम की कंपनी के द्वारा इस पूरे प्रोग्राम को यहाँ पर क्या किया गया है, कोऑर्डिनेट यहाँ पर किया गया है। यहाँ तक सारी बातें समझ में आ चुकी हों तो एक बार यस लिखकर बता दीजिएगा कि यस सर, यहाँ तक सारी बातें समझ में आ गई हैं। ये एक तरह का आपको MCQ चैलेंज है, आप इसे होमवर्क भी कह सकते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर आपको वीडियो कंप्लीट हो जाने के बाद कमेंट बॉक्स में करना है और सभी को करना है। मैं कल बताऊंगा कितने लोगों ने इसका सही जवाब दिया। अगला पॉइंट, अगली न्यूज, डीआरडीओ का नाम सभी ने सुना है, defence research and development organisation. DRDO के सं-, आ, वर्तमान चेयरमैन बनते हैं डॉक्टर जी सतीश रेड्डी और डीआरडीओ का जो हेड ऑफिस बनता है वो नई दिल्ली में मौजूद है। डीआरडीओ की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अट्ठावन में, यानी कि 1958 में, और 1958 में ही अमेरिकन स्पेस एजेंसी नासा की स्थापना भी हुई थी, national aeronautics and space administration. मैंने आपसे पूछा था कि नासा का हेडक्वार्टर कहां पर मौजूद है, यहां पर मैं बता देता हूं, नासा का हेडक्वार्टर आपका वॉशिंगटन डीसी में मौजूद है, वॉशिंगटन डीसी में मौजूद है। वॉशिंगटन डीसी पोटोमैक रिवर के किनारे मौजूद है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था कि अमेरिका की राजधानी किस नदी के किनारे मौजूद है, तो पोटोमैक रिवर के किनारे मौजूद है। वॉशिंगटन डीसी वर्ल्ड बैंक का भी हेडक्वार्टर बनता है और आईएमएफ का हेडक्वार्टर भी आपका बनता है वॉशिंगटन डीसी, याद रखिएगा। तो डीआरडीओ ने यहां पर डेवलप किया है ड्राई हीट ट्रीटमेंट चैम्बर, नाम ध्यान, ध्यान से समझिएगा, ड्राई हीट ट्रीटमेंट चैम्बर जिसका नाम बनता है जर्मी क्लीन। नोट कर लीजिएगा, जर्मी क्लीन। जर्म्स होते हैं ना, जर्म्स यानी कि कीटाणु, तो जर्म्स को यहां पर मारने के लिए, कोरोना वायरस को मारने के लिए जर्मी क्लीन नाम का एक यहां पर ड्राई हीट ट्रीटमेंट चैम्बर तैयार किया जो कि सैनिटाइज करता है यूनिफॉर्म। और ये किसकी यूनिफॉर्म को सैनिटाइज करेगा? सिक्योरिटी फोर्सेस की, याद रखिएगा। ओके, हाँ, वेरी गुड, वेरी गुड दिया जी, very good, very nice. NASA national aeronautics space administration 1958 DRDO, साथ में इसको याद रख लीजिएगा, बेहतरीन तरीके से याद कर पाएंगे। The sanitizing chamber was developed to satisfy the requirements of the Delhi police to sanitize their uniform. अब इस जर्मी क्लीन नाम के ट्रीटमेंट चैम्बर को क्यों बनाया गया है? क्योंकि यहाँ पर दिल्ली पुलिस की रिक्वायरमेंट थी कि हमारे जो पुलिस, अ, विभाग के अधिकारी हैं या जो पुलिस, अ, डिपार्टमेंट में काम करने वाले लोग हैं, सिपाही हैं, हवलदार हैं, ये सभी आपके पब्लिक के बीच में जाते हैं, भीड़ भरी जगहों पर जाते हैं, तो इनकी यूनिफॉर्म में कहीं ऐसा ना हो कि कोरोना वायरस वो लेकर चले आए, है ना, या फिर इनकी छड़ी है, इनके हेमलेट हैं, हेल-, अ, जो हेलमेट्स हैं, तो इन सभी को यहाँ पर सैनिटाइज करने के लिए कोई ऐसी मशीन बना दीजिए ताकि बड़े पैमाने पर यहाँ पर इन सभी की यूनिफॉर्म को सैनिटाइज किया जा सके। तो फिर यहाँ पर जर्मी क्लीन नाम के इस चैम्बर को डिजाइन किया गया।
इस चैम्बर को डिजाइन किया गया है 25 जोड़ी यूनिफॉर्म ये सैनिटाइज कर देता है विद इन 15 मिनट। अच्छी बात है। तो बड़े 15 मिनट के अंदर यानी कि एक घंटे में आपकी टोटल कितनी यूनिफॉर्म आपकी या कितने पेयर ऑफ यूनिफॉर्म आपके, अ, यहाँ पर सैनिटाइज होते हैं, 100 यूनिफॉर्म यहाँ पर सैनिटाइज हो जाते हैं एक घंटे में, 15 मिनट में 25। इसे कहाँ पर लगाया गया है सर? तो इसे लगाया गया है पार्लियामेंट स्ट्रीट पुलिस स्टेशन पर। अभी शुरुआती स्तर पर टेस्टिंग बेस पर इसे पार्लियामेंट यानी कि जो संसद भवन है उस स्ट्रीट पर जो पुलिस स्टेशन मौजूद है अभी इसको वहां पर लगाया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरह से यूनिफॉर्म आपकी टंगी हुई है और इनको यहाँ पर सैनिटाइज किया जा रहा है। ओके, वेरी गुड। अगला, अब यहाँ पर current affairs एमसीक्यूज डिस्कस करेंगे। न्यूज़ बॉक्स आप सभी को पसंद आया हो तो एक बार लाइक करके यस लिखकर मुझे बता दीजिएगा। आज मेरे, अम, एक्टिव होने में या मेरी आवाज़ में कोई कमी तो नहीं है, आज कोई जोश में कमी तो नहीं है मेरे। बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे थे कि सर आपकी आवाज़ में कमी है, आप थोड़ा सा एक्टिव कम है, आप जोश कम दिखा रहे हैं, पहले जैसे जोश के साथ पढ़ाते थे वैसे नहीं पढ़ा रहे हैं। अभी 3-4 दिनों से मैंने बताया नहीं, लेकिन मेरी तबीयत कुछ ज़्यादा ख़राब थी, जैसे तैसे क्लास ली जा रही थी। लेकिन अब मुझे लगता है कि नहीं, विद्यार्थियों का नुकसान यहाँ पर ज़्यादा हो रहा है, मुझे यहाँ पर एक्टिव रहना होगा, जोश में रहना होगा, नहीं तो ये काफिला जो चल रहा है ये काफिला यहीं पर रुक जाएगा, आप लोग डीमोटिवेट हो जाएंगे। यस लिखकर बताइए, लाइक करिए सभी लोग, ए टू जेड जितने भी लोग यहाँ पर क्लास देख रहे हैं सभी लोग यहाँ पर लाइक करेंगे। और बहुत सारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ आपकी और बनती हैं जो कि न्यूज़ बॉक्स में कवर नहीं हुई हैं, तो उनको हम लोग यहाँ पर देखेंगे एमसीक्यू के फॉर्म पर। बी रेडी और आंसर करना शुरू कर दीजिए। भारतीय धावक, धावक मतलब होता है रनर, याद रखिएगा, नाम बनता है गोमती मारीमुथु, नाम याद रखने का प्रयास कीजिए। गोमती मारीमुथु को डोपिंग के लिए कितने वर्षों के लिए प्रतिबंधित कर दिया गया है? डोपिंग आप सभी जानते हैं, डोपिंग होता है प्रतिबंधित दवाइयों का सेवन या ऐसी दवाइयों का सेवन। निशा जी बोल रहे हैं नो सर ऐसा कुछ नहीं है sir, you are always the best. नहीं निशा जी, I know कि बहुत सारे विद्यार्थियों ने मुझे मैसेज किए थे, पर्सनली मैसेज किए थे भाई टेलीग्राम पर, लेकिन मैं गलत नहीं मानता हूं क्योंकि I know कि आ, कुछ आ, देखो क्या करें अब, तबीयत पर, अब किसी को बुखार अगर चढ़ा हो तो उसमें एक्टिवनेस कहाँ से आएगी, जोश कहाँ से आएगा। जब बुखार चढ़ता है तो किसी काम में मन नहीं लगता है ना। डोपिंग की बात करते हैं, प्रतिबंधित दवाइयों के सेवन के लिए यहां पर पॉजिटिव पाई गई हैं गोमती मारीमुथु, और इनको नाडा ने यहां पर क्या कर दिया है, दो एजेंसी आपकी बनती हैं, एक तो बनती है नाडा, एक आपकी बनती है वाडा। दोनों का फुल फॉर्म अच्छे से याद रखिएगा, दोनों करती क्या है, नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी। ये भारतीय खिलाड़ियों की डोपिंग की जांच करती है कि कहीं उन्होंने प्रतिबंधित दवाइयों का सेवन तो नहीं किया है। ऐसी दवाइयां जो कि उनकी शक्ति को, उनकी क्षमता को, उनको प्रदर्शन को बढ़ा देती हैं, और ऐसी दवाइयों का सेवन करने से वो खेल में दूसरे खिलाड़ियों से बेहतर प्रदर्शन कर पाते। कहीं ऐसा तो नहीं उन्होंने रेड बुल पी लिया हो और दौड़ते दौड़ते उड़ने लग गए हो, तो रेड बुल पीने से जैसे एनर्जी आती है ना, उसी तरह प्रतिबंधित दवाइयों के सेवन से भी ताकत आती है। और वाडा का फुल फॉर्म बनता है वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी। तो ये दोनों आपकी डोपिंग एजेंसीज हैं। तो ये यहाँ पर डोपिंग की पॉजिटिव पाई गई हैं और इन्हें चार सालों के लिए यहाँ पर प्रतिबंधित कर दिया गया है। कितने सालों के लिए? चार सालों के लिए यहाँ पर प्रतिबंधित कर दिया गया है। आपका एक सेक्शन बनता है हमेशा Current affairs में, खेल एंड खिलाड़ी।
खेल और खिलाड़ी, ये एक आपका सेक्शन बनता है। आप लोग भी अपनी Current affairs की बुक में ये सेक्शन बना लीजिएगा, खेल और खिलाड़ी। तो वहां पर सबसे पहला काम तो आपको यही करना है कि कौन सा खिलाड़ी किस खेल से संबंधित है। नाम बनता है गोमती मारीमुथु, किस खेल से संबंधित है, ये आपकी रनर है, यानी कि जो आपका एथलेटिक्स है ये उस गेम से आपकी संबंधित रहेंगी। तो इसकी एक लिस्ट सभी लोग तैयार जरूर कर लीजिएगा, हो सके तो टेलीग्राम पर शेयर भी कीजिएगा। टेलीग्राम चैनल का नाम बनता है अंकित गुप्ता जी के, अगर आप इसे सर्च करेंगे तो ये आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। करीब करीब छत्तीस सौ के आसपास विद्यार्थी इसमें जुड़े हुए हैं, आप लोग भी जुड़ जाइएगा। अगला क्वेश्चन, भारत किस देश के साथ विजय दिवस में भाग लेने के लिए एक त्रिसेवा सैन्य टुकड़ी यहां पर भेजने वाला है? अभी आपका तमिलनाडु स्टेट आना बाकी है, जिसके बारे में हम लोग करने वाले हैं डिटेल में डिस्कस। तो आज का स्टेट ऑफ the day है तमिलनाडु, जो कि MCQ के बाद हमें डिस्कस करना है, तो कहीं जाना नहीं है, लास्ट तक पूरा सेशन आज देखकर ही जाना है। भारत ने किस देश के साथ विजय दिवस में पार्टिसिपेट करने के लिए अपनी त्रिसेवा टुकड़ी वहां पर भेजेगा? मतलब कि जो हमारी ट्राई सर्विस मिलिट्री कंटिंजेंट है वो वहां पर भेजी जाएगी, ताकि वो देश जो अपना विक्ट्री डे सेलिब्रेट कर रहा है वो यहां पर कंप्लीट हो। तो रशिया यहां पर करेक्ट आंसर आपका बनेगा। रशिया जो कंट्री बनता है दुनिया का सबसे बड़ा, यानी कि लार्जेस्ट कंट्री बनता है in terms of the area, यानी कि क्षेत्रफल के हिसाब से दुनिया का सबसे बड़ा देश रशिया, और इंडिया बनता है दुनिया का सातवां सबसे बड़ा देश, ये पॉइंट याद रखिएगा। रशिया की राजधानी आपकी बनती है मॉस्को, ये याद रखिएगा, Moscow is the capital of Russia. और रूबल यहाँ की करेंसी आपकी बनती है, ये पॉइंट आप लोग यहाँ पर याद रखेंगे। रूबल यहाँ की करेंसी बनती है। व्लादिमीर पुतिन यहाँ के प्रेसिडेंट बनते हैं, ये पॉइंट भी आप लोग याद रखेंगे। अगला question, when will be Russia India China, तीन कंट्री यहां पर आ रहे हैं, रशिया आ रहा है, इंडिया आ रहा है, चाइना आ रहा है। इसको शॉर्ट में रिक कहा गया है, आर आई सी कहा गया है। ये ट्राइलेटरल मीटिंग होगी। ट्राइलेटरल मतलब त्रिपक्षीय वार्ता और मीटिंग होने वाली है। ये मीटिंग कब होने वाली है? तो रूस, भारत और चीन के बीच में त्रिपक्षीय बैठक कब होगी? ये बैठक आपकी होगी 22 जून को, और इस बैठक के बाद भी बहुत सारी Current affairs आपकी बन सकती हैं, तो याद रखिएगा उसके बारे में भी हम लोग डिस्कशन करेंगे। मान लेते हैं ये रशिया कंट्री है और रशिया कंट्री ये आपका फैला हुआ है। रशिया कंट्री का जो वेस्टर्न हिस्सा होता है वो आपका यूरोप में फैला हुआ है, इस तरफ यूरोप है, इस तरफ आपका एशियन कॉन्टिनेंट है। तो ये एक ऐसा देश है जो दो अलग-अलग कॉन्टिनेंट में फैला हुआ है, एक तरफ ये एशिया में भी है और इसका पश्चिमी हिस्सा यूरोप में भी पड़ता है। क्या आप मुझे ये बता सकते हैं कि कौन सी पर्वतमाला रशिया को, जो कि एशिया में मौजूद है, तो एशिया और यूरोप से अलग करती है? मतलब कि एक तरफ एशिया है, एक तरफ यूरोप है, इन दोनों के बीच में कौन सी पर्वतमाला है जो कि अमेर-, जो कि रशिया में मौजूद है? उस पर्वतमाला, उस माउंटेन का नाम क्या बनता है? टाइप करके मुझे कमेंट बॉक्स में यहाँ पर बता दीजिएगा। किस देश ने कोविड नाइन्टीन वायरस की दूसरी लहर के डर से अपनी राजधानी के कुछ क्षेत्रों में लॉकडाउन लगाया है?
वायरस की दूसरी लहर का मतलब है कि सेकेंड टाइम बड़े पैमाने पर यहाँ पर कोरोना वायरस फैल सकता है, तो इसके डर से उसने अपने देश की राजधानी में यहाँ पर लॉकडाउन लगा दिया है। Which country has imposed lockdown? Which country has imposed lockdown? Very good, Sonam Soni ji. Russia, Canada, China, America, Brazil, Australia, then India. और इंडिया के बाद जो आता है वो आता है अर्जेंटीना। आठवें नंबर पर अर्जेंटीना आता है, ठीक है। Which country has imposed lockdown in certain areas of its capital to contain new virus cluster? क्योंकि यहाँ पर देखा गया है कि यहाँ पर करीब 36 से 40 नए वायरस के मामले यहाँ पर देखने को मिले हैं, तो अब इससे डर है कि कहीं ऐसा ना हो कि सेकेंड वेव चलना शुरू हो जाए, दूसरी बार कोरोना वायरस तेजी से फैलना शुरू हो जाए। ये वही कंट्री है जो कि जिम्मेदार बनता है पूरी दुनिया में कोरोना वायरस को फैलाने के लिए, और ये कंट्री आपका बनता है चाइना। चाइना की राजधानी बनती है आपकी बीजिंग। बीजिंग में यहाँ पर फिर से लॉकडाउन लगाया गया है कुछ क्षेत्रों में, क्योंकि यहाँ के एक मीट मार्केट में जो मीट काटने वाला जो चॉपिंग बोर्ड होता है ना, उस चॉपिंग बोर्ड पर वायरस पाया गया था। तो भैया किसने कहा था मार्केट ओपन करो, या किसने कहा था कि जंगली जानवरों का मीट यहाँ पर बेचना शुरू करो? आप सभी को याद होगा मैंने आपको वेट मार्केट के बारे में बताया था। वेट मार्केट सर क्या होता है, नाम थोड़ा अजीब लग रहा है सुनने में, वैसे तो वेट का मतलब गीला होता है, लेकिन वेट मार्केट का मतलब ऐसे मार्केट से होता है जहां पर जंगली जानवरों को जिंदा या जंगली जानवरों का, जन, जंगली जानवरों को जिंदा बेचा जाता है या फिर उनको काट कर उनका मीट बेचा जाता है। चाइना में एक ऐसी जगह है बीजिंग का ही जो, सॉरी वुहान मार्केट जो आपने सुना होगा, वुहान शहर में एक मार्केट है वेट मार्केट, वहां से सबसे पहले वायरस फैला। तो अभी हाल ही में बीजिंग के एक मार्केट में जहां पर नॉन वेज यानी कि मीट बिकता है, तो मीट काटने का जो बोर्ड होता है, चॉपिंग बोर्ड होता है, उस चॉपिंग बोर्ड पर कोरोना वायरस पाया गया, जिसकी वजह से पूरा इलाका सीज कर दिया। मानते ही नहीं है ये लोग, तो क्या करें भैया, है। चाइना की करेंसी की बात करते हैं तो रेनमिनबी यहाँ की करेंसी बनती है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट बनेगा। अगला क्वेश्चन, किस बैंक ने अपने ऋण परिचालन को पूरी तरह से डिजिटल करने का फैसला किया है? Which bank has decided to completely digitalise, यानी कि अब पूरी तरह से डिजिटली होगा, मैनुअली कोई काम नहीं होगा। अगर आपको लेंडिंग ऑपरेशन, मतलब कि अगर आपको लोन लेना है और लोन देना है, इस बैंक के द्वारा लोन देना और लोगों के द्वारा लोन के लिए अप्लाई करना, जो भी ऋण परिचालन होता है, लेंडिंग ऑपरेशन है, पूरी तरह से डिजिटलाइज करने का डिसीजन ले लिया है। इस बैंक का नाम क्या बनता है? Bank of Baroda, Punjab National Bank, Canara Bank और State Bank of India. Bank of Baroda की बात करते हैं, इस बैंक की स्थापना 1908 में हुई थी और 1908 में ही पंजाब एंड सिंध बैंक भी स्टैब्लिश हुआ था। बैंक ऑफ बड़ौदा का हेडक्वार्टर आपका बनता है वडोदरा। क्या बनता है? वडोदरा। बड़ौदा, वडोदरा, वडोदरा, बड़ौदा, बड़ौदा, बड़ोदरा। ये मेरी बहुत पुरानी ट्रिक है कि बैंक ऑफ बड़ौदा, वडोदरा, वडोदरा एक दूसरे से सेम सेम से मिलने वाले नाम है। बड़ौदा, वडोदरा, वडोदरा, बड़ौदा, इस तरह से याद रखिएगा। पंजाब नेशनल बैंक की बात करते हैं, स्थापना हुई थी अट्ठारह सौ चौरानवे में। कब हुई थी? अठारह सौ चौरानवे में। जब ये बैंक स्थापित हुआ था तो उसका हेडक्वार्टर लाहौर पाकिस्तान में था, लेकिन आफ्टर the independence of India उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली शहर आ गया। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की बात करते हैं, तीन आपके प्रेसिडेंसी बैंक हुआ करते थे, bank of Bengal, bank of Madras, bank of Bombay. इन तीनों बैंकों को आपस में मर्ज करके 1921 में बैंक बनाया गया इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। और जब आज़ादी हमें मिल जाती है तो 1955 में, 1955 में इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया में से इंपीरियल शब्द को हटा दिया। इंपीरियल शब्द का मतलब होता है शाही, और ये शाही राजघराने का प्रतीक था ब्रिटेन का, इसलिए वहां पर शब्द जोड़ा गया स्टेट, यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया इसका नाम पड़ता है 1955 में। और तारीख बनती है 1 जुलाई, जब आपका एसबीआई स्थापित होता है तो 1 जुलाई आपका फाउंडेशन डे बनता है एसबीआई का, ये भी याद यहाँ पर रखिएगा। बैंक ऑफ बड़ौदा यहाँ पर सही जवाब होगा। पूरी तरह से ऋण परिचालन यहाँ पर डिजिटलाइज करने की बात की है। यहाँ तक सारी बातें समझ में आई हो तो सभी लोग यहाँ पर लाइक करेंगे, कोई भी ऐसा विद्यार्थी नहीं होना चाहिए जिसने लाइक ना किया हो। अगला question, Bollywood actor Sushant Singh Rajput passed away recently, उन्होंने हाल ही में सुसाइड कर लिया, डिप्रेशन का शिकार थे, तो आप सभी को पता है। इनके बारे में आप सोशल मीडिया पर हर जगह न्यूज़ देख ही रहे हैं। जून 14 को which is his unreleased film, आपको बताना है कि बॉलीवुड अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत 14 जून को इनका निधन हुआ, इनमें से कौन सी उनकी जो फिल्म है वो अनरिलीज्ड है, मतलब कि अभी तक इनकी ये फिल्म रिलीज नहीं हुई है। Welcome to New York, I think ये इन्होंने कोई फिल्म की ही नहीं है, तो इसको हम लोग यहाँ पर हटा देते हैं। इसके अलावा राबता की बात करते हैं, सोन चिरैया है, दिल बेचारा है, इनमें से कौन सी फिल्म की है जो आगामी फिल्म बन सकती थी, रिलीज हो सकती थी, लेकिन इससे पहले ही इन्होंने सुसाइड कर लिया। सबसे पहली फिल्म की बात करते हैं तो काई पो छे, काई पो छे नाम की जो फिल्म है ये इनकी सबसे पहली क्या थी फिल्म थी। काई पो छे एक गुजराती शब्द है, इसका मतलब होता है पतंग कट गई, है ना। और ये चेतन भगत की एक नोवेल बनती है, चेतन भगत की एक नोवेल बनती है जिसका नाम है three mistakes of my life. Three mistakes of my life ये नोवेल बनती है चेतन भगत की, उस नोवेल पर आधारित थी आपकी मूवी काई पो छे। इसमें आप राजकुमार राव को भी देखेंगे और एक और एक्टर इसमें मौजूद थे। जबकि अगर हम लोग बात करते हैं, इन्होंने टीवी सीरियल्स में भी काम किया। पवित्र रिश्ता इनकी सबसे बेहतरीन टीवी सीरियल्स में से गिना जाता है। सबसे पहली इनकी फिल्म जो रही वो आपकी रही कौन सी, काई पो छे। और सबसे अंतिम फिल्म जिसमें इन्होंने आ, आ, अपनी एक्टिंग की थी और रिलीज़ हो चुकी थी इनके निधन से पहले, वो आपकी थी छिछोरे। बिल्कुल आपने इसके बारे में ज़रूर सुना होगा और देखा भी होगा इस मूवी को। सुशांत सिंह राजपूत का जन्म पटना बिहार में हुआ था, ये वहीं के नेटिव थे और मुंबई शहर में इनका निधन हो गया। करेक्ट आंसर पर बनता है ऑप्शन नंबर फोर, दिल बेचारा। ठीक है, <laughs> चलिए दिल बेचारा यहाँ पर करेक्ट आंसर बनेगा। ओके, काई पो छे, दिल बेचारा। दिल बेचारा इनकी अभी तक अनरिलीज फिल्म थी। इसके अलावा ये कई और फिल्मों में काम कर रहे थे, जैसे कि पानी एक इनकी फिल्म थी, राजशेखर कपूर के साथ इस फिल्म में भी वो काम कर रहे थे।
अगला प्रश्न, when is the world blood donor day held globally? विश्व रक्तदाता दिवस विश्व स्तर पर कब आयोजित किया जाता है? 14 जून, 12 जून, 13 जून, 15 जून। करेक्ट आंसर पर बनेगा 14 जून। यहाँ पर थीम मैं आपसे जानना चाहूंगा, आप सभी में से, कि थीम क्या बनती है वर्ल्ड ब्लड डोनर डे की। जल्दी से मुझे टाइप करके इसका आंसर कमेंट बॉक्स में यहाँ पर दे दीजिएगा। यूटीआई म्यूचुअल फंड के नए सीईओ के रूप में किसने शपथ ली है या किनको यहाँ पर चुना गया है? New CEO chief executive officer of UTI mutual fund, correct answer यहाँ पर बनता है इम, आ, आ, इम्तियाजुर रहमान। इनका नाम बनता है यहाँ पर इम्तियाजुर रहमान। आप इनकी तस्वीर भी यहाँ पर देख सकते हैं। यूटीआई म्यूचुअल फंड सबसे पहली अगर बात की जाती है कि first mutual fund company in India, first mutual fund company, ऐसी कंपनी जिसने भारत में सबसे पहला म्यूचुअल फंड ओपन किया था, उस कंपनी का नाम भी यूटीआई ही है। यानी कि यूटीआई कंपनी भारत की सबसे पहली म्यूचुअल फंड कंपनी बनती है 1964 के आसपास। यूटीआई कंपनी का फुल फॉर्म बनता है यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया, याद रखिएगा। और आगे चल के इन्होंने यूटीआई बैंक भी स्थापित किया था, जिसका नाम बदलकर 2007 में आपका एक्सिस बैंक आपका कर दिया गया था। तो एक्सिस बैंक का पुराना नाम बनता है यूटीआई बैंक, 2007 में इसका नाम चेंज करके एक्सिस बैंक आपका किया गया था। ये प्राइवेट सेक्टर का तीसरा सबसे बड़ा बैंक आपका यहाँ पर बनता है। सौ वर्षीय खिलाड़ी वसंत राय जी, कल मैंने न्यूज़ में इसको कवर किया था, आपको याद होगा। तो सौ वर्षीय खिलाड़ी वसंत राय जी का हाल ही में निधन हो गया। वह किस खेल से जुड़े हुए थे? ये सौ वर्षीय थे, अभी जनवरी में ही ये सौ साल के पूरे, सौ साल इनके पूरे हुए थे। सचिन तेंदुलकर और इसके अलावा ऑस्ट्रेलियन खिलाड़ी स्टीव वॉ इनसे मिलने के लिए इनके घर भी गए थे जब इनका सौवां बर्थडे था। ये फर्स्ट क्लास क्रिकेट में इन्होंने आ, आ, खेला है, मतलब कि फर्स्ट क्लास क्रिकेट का मतलब होता है रणजी मैचेस वगैरह। तो वर्तमान में दुनिया के किसी भी फर्स्ट क्लास, आ, फर्स्ट क्लास आ, क्रिकेटर की अगर हम लोग बात करते हैं तो दुनिया के सबसे बुजुर्ग फर्स्ट क्लास क्रिकेटर थे। रणजी ट्रॉफी जो कि फर्स्ट क्लास क्रिकेट होता है, जिसके बाद सीधा आप नेशनल क्रिकेट खेलते हैं, तो ये सबसे वृद्ध खिलाड़ी थे। इनका हाल ही में यहाँ पर निधन हो गया, निधन हो गया मुंबई में, याद रखिएगा। बिहार सरकार की बात करते हैं तो बिहार का जो पटना खादी मॉल है, बिहार का जो पटना खादी मॉल है उसके ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the brand ambassador of the Bihar Khadi या बिहार पटना खादी बोर्ड? पंकज त्रिपाठी जाने माने एक्टर, अनुपम खेर जाने माने एक्टर, बोमन ईरानी जाने माने एक्टर, स्वरा भास्कर जानी मानी एक्ट्रेस हैं। करेक्ट आंसर पर बनता है पंकज त्रिपाठी। करेक्ट आंसर क्या बनता है? पंकज त्रिपाठी। करेक्ट आंसर बनते हैं खादी मॉल इन पटना, याद रखिएगा पटना से ही थे आपके सुशांत सिंह राजपूत, साथ साथ थोड़ा सा याद रखिएगा। Khadi mall in Patna is India's first ever khadi mall. Bharat का सबसे पहला खादी मॉल कौन सा था? खादी मॉल पटना ही था। इसे इनॉग्रेट किया गया था, इसकी शुरुआत की गई थी नीतीश कुमार के द्वारा, जो कि बिहार के चीफ मिनिस्टर हैं वर्तमान में। और कब भारत का पहला खादी मॉल ओपन किया गया था? ये नवंबर 2019 में, पिछले साल आपका ओपन किया गया था। तो फर्स्ट खादी मॉल इन पटना या first khadi mall in India, ये आपका बन जाएगा Patna Khadi mall, inaugurated by the chief minister Nitish Kumar. अब इसके ब्रांड एम्बेसडर यहाँ पर कौन बन गए हैं? पंकज त्रिपाठी बन गए हैं। और इनकी खबर जब मैं पढ़ रहा था तो उसमें यह भी लिखा हुआ था कि ये बिना किसी सैलरी के, ये बिना किसी सैलरी के यहाँ पर इसके ब्रांड एम्बेसडर बनने को तैयार हो गए हैं। उनका यही कहना है कि खादी को प्रमोट करना है। दूसरा, मैं बिहार से हूँ और कहीं ना कहीं मैं भी बिहार के प्रति मेरी कुछ जिम्मेदारियां हैं, तो इस राज्य का नागरिक होने के नाते मैं यहाँ पर एम्बेसडर मुझे बनाया गया है, ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, तो मैं बिना किसी सैलरी के, बिना किसी मॉनेटरी बेनिफिट के मैं इसके लिए इसकी इसको प्रमोट करना और इसके लिए एम्बेसडर बनने के लिए तैयार हूं। तो ये एक अच्छी बात है, अपने राज्य के प्रति इनका जो भी इनकी भावना है उसको देखते हुए उन्होंने बिना किसी सैलरी के इसका ब्रांड एम्बेसडर बनना तय किया है। ये अच्छा लगा मुझे भी पढ़ के और आपको भी सुनकर अच्छा लगा होगा। एक बार यस लिखकर मुझे जरूर बताइएगा। लाइक सभी लोग जरूर कर दीजिएगा क्लास को, सभी लोग लाइक कर देंगे। बिहार की बात करते हैं तो फगू चौहान यहाँ के आपके गवर्नर बनते हैं, वर्तमान में नीतीश कुमार यहाँ पर आपके क्या बनते हैं, चीफ मिनिस्टर बनते हैं। बिहार के भागलपुर में याद रखिएगा कि बिहार के भागलपुर में आपकी विक्रमशिला गंगेटिक डॉल्फिन सेंचुरी भी आपकी मौजूद है, जो कि पूरे भारत की इकलौती डॉल्फिन सेंचुरी है। पूरे भारत में इकलौती जो आपकी डॉल्फिन सेंचुरी बनती है, सेंचुरी मतलब अभ्यारण्य बनता है, वो आपका बिहार में मौजूद है। इसका नाम है विक्रमशिला गंगेटिक डॉल्फिन सेंचुरी, क्योंकि पुराने जमाने में, प्राचीन समय में विक्रमशिला नाम का विश्वविद्यालय भी बिहार में आपका चलता था। जैसे कि नालंदा का नाम आपने सुना होगा, है ना, नालंदा विश्वविद्यालय, उसी तरह से विक्रमशिला विश्वविद्यालय भी चलता था। उसी के नाम पर Vikramshila Gangetic dolphin sanctuary Bhagalpur Bihar में मौजूद है। और यहाँ पर वाल्मीकि नेशनल पार्क भी आपका मौजूद है। बिहार की मैं बात कर रहा हूँ। वाल्मीकि नेशनल पार्क नेपाल के साथ सीमा भी बनाता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सा नेशनल पार्क नेपाल के साथ अपनी सीमा साझा करता है, तो आंसर बनेगा वाल्मीकि नेशनल पार्क, याद रखिएगा। अब यहाँ पर गंगेटिक डॉल्फिन की बात आ गई है, तो भारत की जो एक्वेटिक एनिमल बनता है, भारत का जो राष्ट्रीय जलीय जीव बनता है, राष्ट्रीय जलीय जीव यानी कि नेशनल एक्वेटिक एनिमल, वो आपकी डॉल्फिन बनती है। लेकिन कौन सी डॉल्फिन? सिंधु डॉल्फिन, ब्रह्मपुत्रा डॉल्फिन या फिर गंगा डॉल्फिन? तो गंगा डॉल्फिन, गंगा नदी में पाई जाने वाली डॉल्फिन भारत की राष्ट्रीय जलीय जीव भी आपकी बनती है, याद रखिएगा। व्यूज 95 पहुंच चुके हैं, कोशिश कीजिए 100 प्लस हो जाए, इतना ही आज के लिए काफ़ी रहेगा। कल प्रयास करेंगे कि 150 प्लस व्यूज़ हमें यहाँ पर मिले। बिल्कुल धरातल से उठ रहे हैं, मात्र 100 बच्चे यहाँ पर वीडियो लाइव देख रहे हैं। कोशिश कीजिएगा कि कल कम से कम 150 प्लस स्टूडेंट हमारे साथ जुड़ें। इसी जोश और खरोश के साथ कल भी Current affairs की क्लास होगी, तो कल और विद्यार्थियों को जोड़ने का प्रयास आप सभी को ही करना है और इस क्लास को और बढ़ाना है। गुरु दक्षिणा के तौर पर इतना तो कर सकते हैं ना, तो एक बार यस लेकर बता दीजिएगा। शुरुआत अभी से कर सकते हैं कि फेसबुक पर जितने भी विद्यार्थी फेसबुक पर मौजूद हैं, इस क्लास की लिंक को फेसबुक पर प्लीज शेयर कीजिएगा, ताकि कम कल हमारे साथ कम से कम 150 प्लस स्टूडेंट जुड़ें और धीरे-धीरे ये जो एक छोटा सा काफिला है एक बड़े काफिले में कन्वर्ट हो जाए। अगला क्वेश्चन, निजी बैंकों के स्वामित्व और नियंत्रण। स्वामित्व का मतलब यहाँ पर ऑनरशिप से है और उस पर कंट्रोल की बात की जा रही है कि जो प्राइवेट बैंक्स हैं ना आपके, तो प्राइवेट बैंक्सों पर कंट्रोल करना है, ऑनरशिप पर नियंत्रण की समीक्षा के लिए कि सब सही चल रहा है उसको रिव्यू कर लेते हैं भैया। आरबीआई द्वारा गठित पाँच सदस्यीय आंतरिक कार्य बल समूह का प्रमुख कौन है? यानी कि five member internal working group बनाया गया है किसके द्वारा? आरबीआई के द्वारा। सर क्यों बनाया है? बिकॉज ये रिव्यू करेंगे। क्या रिव्यू करेंगे, क्या चेक करेंगे? जो प्राइवेट बैंक्स हैं उनकी जो ऑनरशिप है, उनका जो कंट्रोलिंग है उसको देखेंगे। इसके लिए जो आपके कमेटी के हेड बनाए गए हैं वो पी के मोहंती जी आपके यहाँ पर बनाए गए हैं, याद रखिएगा। आरबीआई 1935 में स्थापित हुआ, तारीख बनती है आपकी एक अप्रैल, याद रखिएगा फर्स्ट अप्रैल 1931 आरबीआई को स्थापित किया गया। हेडक्वार्टर शुरुआत में मौजूद था कोलकाता शहर में। उन्नीस सौ सैंतीस में 1937 में आरबीआई का हेडक्वार्टर रिलोकेट होकर मुंबई पहुंचता है और 1949 में आरबीआई आपका नेशनलाइज होता है, जबकि आरबीआई का जो कानून है वो उन्नीस सौ चौंतीस में आपका पास हुआ था। आज का जो स्टेट ऑफ द डे है वो तमिलनाडु यहाँ पर बनता है। यहाँ तक की क्लास सभी को पसंद आई या नहीं, एक बार मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। लाइक और शेयर करते रहिए क्योंकि इस क्लास को आप सभी के सपोर्ट की जरूरत है, तो लाइक और शेयर करते रहिए। तमिलनाडु के बाद आज हम लोग काफ़ी डिटेल में तमिलनाडु के बारे में देखेंगे। अच्छा, तमिलनाडु किस तरह के फल के लिए सबसे ज़्यादा जाना जाता है या किस फल का उत्पादन तमिलनाडु में सबसे अधिक होता है, उस फल का नाम मुझे टाइप करके बताइएगा। आप यहाँ पर रेड कलर का जो राज्य देख रहे हैं ये आपका तमिलनाडु राज्य ही है। यहाँ पर आप जो देख रहे हैं इसके इस तरफ आपका केरल राज्य मौजूद है, इस तरफ यहाँ पर कर्नाटक राज्य से भी इसकी सीमाएं लगती हैं और आंध्र प्रदेश राज्य से, यानी कि तीन राज्यों से घिरा हुआ है। तीन राज्य की सीमाएं तमिलनाडु के साथ लगती हैं, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका और केरला स्टेट, याद रखिएगा। तमिलनाडु की बात करते हैं तो राज्य के तौर पर स्थापना 1956 में होती है। राजधानी इसकी बनती है चेन्नई। चेन्नई शहर में आपका राइस रिसर्च, नहीं नहीं वो कटक में है। चेन्नई शहर की अगर हम लोग बात करते हैं तो चेन्नई शहर को क्या कहा जाता है? डेट्रॉइट ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। डेट्रॉइट ऑफ इंडिया, डेट्रॉइट आपका एक शहर बनता है कहाँ पर? अमेरिका में ये एक शहर है डेट्रॉइट, और अमेरिका में ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के लिए जाना जाता है। अमेरिका की ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री सबसे ज़्यादा जो डेवलप है वो डेट्रॉइट नाम की सिटी में है और सबसे ज़्यादा ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के लिए चाइना, चेन्नई को जाना जाता है। इसलिए भारत का डेट्रॉइट किसे कहते हैं? चेन्नई को कहते हैं। यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट आपके बढ़कर 38 हो चुके हैं, पहले 37 थे, अब ये बढ़कर 38 हो चुके हैं, तो अपडेट कर लीजिएगा। बनवारी लाल पुरोहित यहाँ के गवर्नर बनते हैं, ई के पलानीस्वामी यहाँ के आपके चीफ मिनिस्टर बनते हैं। लोकसभा की उनतालीस सीटें हैं, राज्यसभा की अट्ठारह सीट, राज्यसभा की यहाँ पर अट्ठारह सीटें आपकी बनती हैं। राजकीय पशु की बात करते हैं तो नीलगिरी तहर यहाँ पर आपका बहुतायत में पाया जाता है, याद रखिएगा। इसके अलावा बर्ड की बात करते हैं तो एमराल्ड डव, एमराल्ड डव नाम का जो पक्षी है वो यहाँ का आपका बनता है स्टेट बर्ड। और इसके अलावा पाम ट्री जो आपका बनता है यहाँ पर, ये पाम ट्री जो बनता है वो यहाँ का स्टेट ट्री बनता है। कंधाल नाम का जो फ्लावर होता है, <clears throat> कंधल नाम का जो फ्लावर होता है ये यहाँ का स्टेट फ्लावर यहाँ पर बनता है। एग्रीकल्चर की अगर हम लोग बात करते हैं, यहाँ के लोगों का जो मुख्य ऑक्यूपेशन है, मुख्य पेशा है, वो यहाँ के लोग एग्रीकल्चर ही करते हैं। और सबसे ज़्यादा यहाँ पर बनाना का प्रोडक्शन होता है। अगर मैं फलों में बात करता हूँ तो बनाना, बनाबा हो गया, बनाना होगा, ये ना होगा, तो बनाना का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा होता है, याद रखिएगा। इसके अलावा चावल है, मिलेट्स हैं, पल्सेस हैं, दालें हैं। कमर्शियल क्रॉप्स की बात करते हैं तो शुगर केन यानी कि गन्ना, शुगर केन रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर मौजूद है? लखनऊ उत्तर प्रदेश में है। और शुगर रिसर्च इंस्टीट्यूट आपका कानपुर में है। चीनी पर अगर हमें शोध करना है तो हम कानपुर जाएंगे, गन्ने पर अगर शोध करना है तो हम जाएंगे लखनऊ, याद रखिएगा। कॉटन की अगर हम लोग बात करते हैं, कॉटन को क्या कहा जाता है? गोल्ड, व्हाइट गोल्ड भी कॉटन को कहा जाता है। अच्छा, कॉटन उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए हमारे कंट्री में कौन सा रेवोल्यूशन यानी कि कौन सी क्रांति चलाई गई थी, नाम टाइप करके मुझे बताइएगा। सनफ्लावर की बात करते हैं, सूर्यमुखी, कोकोनट है, नारियल है, कैश्यू है, चिलीज है, ग्राउंड नट है, ये यहाँ पर कमर्शियल क्रॉप है, यानी कि जिनको कमर्शियल क्रॉप ऐसी क्रॉप्स होती हैं जिनको उगाया जाता है बेचने के लिए ही, जिनको उगाया जाता है बेचने के लिए ही। इसके अलावा चाय, कॉफ़ी, इलायची और रबड़ का उत्पादन भी यहाँ पर काफ़ी अधिक होता है। कॉटन की बात करते हैं तो कपास के उत्पादन के लिए सिल्वर फाइबर रेवोल्यूशन चलाया गया था। कौन सा रेवोल्यूशन? सिल्वर फाइबर रेवोल्यूशन आपका चलाया गया था। Silver fibre revolution, silver fibre क्रांति कपास के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए। कपास का उत्पादन काली मिट्टी में सबसे बढ़िया होता है। काली मिट्टी कपास के उत्पादन के लिए आदर्श मिट्टी मानी जाती है, याद रखिएगा। कॉटन को व्हाइट गोल्ड भी कहते हैं, बैम्बू को ग्रीन गोल्ड कहते हैं, जबकि कोयले को आपका ब्लैक गोल्ड के नाम से जाना जाता है। ये पॉइंट आप लोग यहाँ पर याद रखेंगे। फेस्टिवल्स की बात करते हैं तो जो आपका हार्वेस्ट फेस्टिवल होता है ना, फसल कटाई का त्यौहार, उसे पोंगल बोला जाता है। और पोंगल के इस त्यौहार में वहां पर जल्लीकट्टू खेल भी आयोजित आपका किया जाता है, याद रखिएगा। चिथरे फेस्टिवल भी होता है, अधिपुरुकु उत्सव भी होता है, आ, नित्यांजलि डांस फेस्टिवल भी होता है, कंथुरी, कंथुरी फेस्टिवल भी यहाँ पर होता है, विलमकन्नी उत्सव भी होता है और नेत्रावती फेस्टिवल भी होता है। ये कुछ प्रमुख उत्सवों की लिस्ट है तमिलनाडु के बारे में। तमिलनाडु के सिटीज़ और उनके निकनेम्स के बारे में यहाँ पर बात कर लेते हैं। चेन्नई शहर को क्या कहा जाता है? गेटवे ऑफ साउथ इंडिया भी कहा जाता है और डेट्रॉइट ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। मैंने अभी अभी आपको यहाँ पर बताया था। कोयम्बटूर शहर जो तमिलनाडु में मौजूद है उसे मैनचेस्टर ऑफ साउथ इंडिया कहा जाता है और इंजीनियरिंग सिटी ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। भारत का मैनचेस्टर अहमदाबाद को कहा जाता है, उत्तर भारत का मैनचेस्टर कानपुर शहर को कहा जाता है। नीलगिरी ब्लू माउंटेन्स यहीं पर आपके मौजूद है। मदुरै शहर को सिटी ऑफ फेस्टिवल और सिटी ऑफ टेम्पल्स के नाम से भी जाना जाता है। तिरुनेलवेली नाम का जो शहर है उसे सिटी ऑफ पैडी फील्ड्स के नाम से भी जाना जाता है। इन सबको नोट जरूर कर लीजिएगा। आज बहुत सारी Static GK भी आप सभी के साथ डिस्कस हुई है, बहुत सारी current affairs आप सभी के साथ डिस्कस हुई है। पूरा एक घंटे लगातार बहुत सारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ आप सभी को बहुत सारी नॉलेज देने का मैंने प्रयास किया है। अगर ऐसी बात है तो एक बार यस लिखकर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए और जितने भी विद्यार्थियों ने लाइक ना किया हो जल्दी से लाइक करके मुझे बता दीजिएगा। नेशनल पार्क की बात करते हैं, कौन कौन से नेशनल पार्क आपके मौजूद हैं। तो मन्नार की खाड़ी नेशनल पार्क यहीं पर मौजूद है, मुदुमलाई नेशनल पार्क यहीं पर मौजूद है, मुकुर्थी नेशनल पार्क यहीं पर मौजूद है, अन्नामलाई नेशनल पार्क यहीं पर मौजूद है और गुइंडी नेशनल पार्क आपका यहीं पर मौजूद है। एक छोटा सा हिंट आपको बता देता हूं, जिन नेशनल पार्क के लास्ट में मलाई शब्द का इस्तेमाल किया गया है, मलाई शब्द का इस्तेमाल किया गया है, वो आपके तमिलनाडु में ही मौजूद है। इस तरह से आप चीज़ों को याद रखिएगा। ओके, तो दोस्तों और मेरे साथियों, आज के लिए इस क्लास में इतना ही। इंडियन ज्योग्राफी अगर आप मेरे से पढ़ना चाहते हैं, टॉपिक वाइज पढ़ना चाहते हैं, एक एक टॉपिक के साथ पढ़ना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर इंडियन ज्योग्राफी का ये बैच ज्वाइन कर सकते हैं। मात्र चार सौ पचास रुपये प्रति महीना बारह महीने के लिए और दो सौ सत्तर रुपये प्रति महीने की फ़ी आपकी होगी चौबीस महीने के लिए। पेमेंट आप क्रेडिट कार्ड से भी कर सकते हैं और क्रेडिट कार्ड के माध्यम से मंथली पेमेंट भी कर सकते हैं। टेन परसेंट का डिस्काउंट होगा अगर आप यहाँ पर टारगेट टेन कोड यहाँ पर लगाते हैं तो आपको टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा। ज्योग्राफी तो आपको पढ़ने को मिलेगी ही, इसके अलावा मैथ्स के सभी एजुकेटर्स, रीजनिंग के सभी एजुकेटर्स और इंग्लिश के सभी एजुकेटर्स भी आपको यहाँ पर टीच करते हुए मिलेंगे। मतलब ज्योग्राफी का इस कोर्स परचेज अगर आप करते हैं तो मैथ्स में साहिल सर की क्लास देखनी है, प्रबल सर की क्लास देखनी है, राहुल सर की क्लास देखनी है, किसी भी आ, आपके टीचर की क्लास आपको देखनी है, उनका पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो आपको कोई भी फीस नहीं देनी होगी, ना ही रीजनिंग में कोई भी पेड क्लासेस के लिए फीस देनी होगी, ना ही इंग्लिश में। यानी कि इस बैच को ज्वाइन करेंगे तो आप सभी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स के पेड कोर्सेज को भी यहाँ पर देख पाएंगे। ज़्यादा कोई दिक्कत हो तो मेरे टेलीग्राम चैनल पर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं पर्सनली, अगर कोई भी दिक्कत आपको यहाँ पर आती है। आज के लिए इस क्लास में दोस्तों मेरे साथियों इतना ही, फिर मुलाकात होगी। अभी ग्यारह बजे आपसे मुलाकात होगी अनअकैडमी पर, फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए अनअकैडमी पर क्लास अरेंज की गई है। तो ग्यारह बजे फ्री क्लास जो आपकी होती थी Static GK की, दो तीन दिनों से नहीं हो रही थी, दो दिनों से नहीं हुई थी तबीयत खराब होने की वजह से, लेकिन आज ये क्लास आपकी होगी। तो लाइव ग्यारह बजे अनअकैडमी पर जुड़ना मत भूलिएगा। ये क्लास बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। जो भी विद्यार्थी जुड़ना चाहे अनअकैडमी की एप्लीकेशन डाउनलोड करके एसएससी सेक्शन में जाकर स्पेशल क्लासेस वाले टैब पर जाकर इस क्लास को यहाँ पर विजिट कर सकता है। आज के लिए दोस्तों मेरे साथियों इतना ही। अब अगली क्लास आपकी रीजनिंग की होगी, तो रीजनिंग की क्लास को भी ज्वाइन करें और मुझे यहाँ पर विदा दें, अलविदा दें और कल फिर आपसे मुलाकात।